Farmer Protest Updates, सड़क पर खाना, चाय देखिए, किसान आंदोलन की अनदेखी तस्वीरें। कृषि कानून का विरोध कर रहे किसान Farmer Protest in Delhi. दिल्ली सीमा के करीब डटे हुए किसानों ने अपनी बात माने जाने तक जमे रहने की बात कही है। पूरी तैयारी के साथ आए किसानों ने अपने खाने पीने से लेकर ठहरने तक का अनोखा इंतजाम कर रखा है। किसान सड़क पर ही खाना खा रहे हैं। आंदोलन के कारण नोएडा दिल्ली सीमा पर ट्रैफिक को डायवर्ट किया गया है। बता दें कि कल यानी 3 दिसंबर को सरकार और किसानों किसान आंदोलन कब तक चलेगा के बीच फिर से बैठक होगी। दरअसल 1 दिसंबर को दोनों पक्षों के बीच हुई बैठक बेनतीजी रही थी। दिल्ली गाजियाबाद के गाजीपुर बॉर्डर पर विरोध प्रदर्शन के लिए जुटे किसानों के बीच लंगर परोसा जा रहा है। ये सभी किसान केंद्र सरकार के नए कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं। सड़क बना आशियाना, यहीं पर दाना और पानी। किसानों Farmers Protest in Delhi Latest News ने आंदोलन की पूरी तैयारी कर रखी है। सड़क पर ही खाना पानी का इंतजाम कर रहे हैं। ये तस्वीर उसकी गवाह है। बता दें कि किसान कृषि कानून का कर रहे हैं विरोध। आंदोलन की कुछ अनदेखी तस्वीरें ऐसी भी हैं। आंदोलन के लिए दिल्ली कूच करने वाला एक किसान सड़क पर बुझ चुके आग में कुछ पका रहा है। ये तस्वीर किसानों के जज्बे को दिखा रहा है। चाय संग आंदोलन पर चर्चा। सड़क पर चाय बनाते समय किसान और आंदोलन के आगे की रणनीति भी हो रही है और चर्चा भी हो रही है। बता दें कि किसान नेताओं और सरकार के बीच पहली दौर की बातचीत मंगलवार को बेनतीजा खत्म हुई थी। खुले आसमां के नीचे ये तैयारी भी देखिए। सड़क किनारे पड़े ईंटों का इस्तेमाल चूल्हे के लिए, फिर सड़क चूल्हा बना रोटी पकाते किसान। खुले आसमां के नीचे न ठंड की परवाह और न ही कोई अन्य चिंता। कपड़े सुखाने का भी हो चुका है जुगाड़। अब आंदोलन लंबा है तो जुगाड़ भी करना ही पड़ेगा। रोड किनारे ही ट्रैक्टर को अलगनी बनाकर कपड़े सुखाता किसान। सड़क पर ही लग गया लंगर। दोपहर के खाने की व्यवस्था भी सड़क पर ही कर दी गई। खाना बनने के बाद सड़क पर पंगत में बैठकर खाना खाते हुए किसान। जज्बा तो देख लीजिए। नोएडा सीमा पर घेराबंदी किए हुए किसान दोपहर के खाने का इंतजाम करते हुए किसानों का कहना है कि वो आज भी नहीं हटेंगे। पुलिस उनको रामलीला मैदान जाने की मंजूरी दे दे, थोड़ा सेहत का भी ख्याल। आंदोलन के दौरान किसानों को लस्सी बांटते लोग। किसान इस दौरान अपने खाने पीने का पूरा ख्याल रख रहे हैं।